तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे स्टाइलिश स्टार allu arjun की फिल्म पुष्पा द राइस के अब तक के टोटल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में। तो पुष्पा द राइस को इस वक्त बॉक्स ऑफिस पर सातवां हफ्ता चल रहा है और बात करें फिल्म के अभी तक के टोटल कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों पुष्पा द राइस ने पहले हफ्ते में छब्बीस करोड़ उनबे लाख रुपए कमाए थे, दूसरे हफ्ते में बीस करोड़ बीस लाख रुपए और तीसरे हफ्ते में पच्चीस करोड़ चालीस लाख रुपए। वही दोस्तों फिल्म ने अपने चौथे हफ्ते में बारह करोड़ इकतालीस लाख रुपए कमाए थे, तो पांचवें हफ्ते में सात करोड़ तीस लाख रुपए, वही छठे हफ्ते में छह करोड़ बारह लाख रुपए। लेकिन अब बात करें फिल्म के सातवें हफ्ते के कलेक्शन के बारे में तो दोस्तों पुष्पा द राइस ने सातवें हफ्ते में शुरुआती दो दिनों के अंदर टोटल नेट कलेक्शन किया है साठ लाख रुपए। इसी के साथ दोस्तों पुष्पा द राइस का अब तक का टोटल हिंदी नेट कलेक्शन अंठानवे करोड़ तीस लाख रुपए हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, पुष्पा द राइस हिंदी मार्केट में अब सौ करोड़ के बिल्कुल करीब आ चुकी है और ये फिल्म अगर एक करोड़ सत्तर लाख रुपए की कमाई और कर लेती है तो फिल्म का हिंदी नेट कलेक्शन सौ करोड़ रुपए हो जाएगा। बताना चाहूंगा दोस्तों पुष्पा द राइस का जो हिंदी ग्रोस कलेक्शन है वो एक सौ उनतीस करोड़ रुपए हो चुका है और यह फिल्म हिंदी मार्केट में एक ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर फिल्म बन चुकी है। वही दोस्तों बात करें रेबल स्टार prabhas की फिल्म सलार के बारे में तो दोस्तों सलार फिल्म से लेकर एक धमाकेदार अपडेट आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आप सब जानते हैं कि प्रशांत नील के डायरेक्शन में बनी सलार फिल्म, जिस फिल्म में हमें prabhas के अलावा श्रुति हसन और जगपति बाबू देखने को मिलेंगे। तो बताना चाहूंगा दोस्तों तेलुगु मीडिया के अनुसार ये खबर सामने आ रही है कि prabhas की सलार फिल्म को दो पार्ट्स में रिलीज किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, जिस तरह से बाहुबली वन, बाहुबली टू आई थी, जिस तरह से के जी एफ चैप्टर वन और के जी एफ चैप्टर टू आने वाली है, उसी तरह से अब सलार फिल्म के भी दो पार्ट्स रिलीज होंगे। उम्मीद लगाई जा रही है कि सलार का जो फर्स्ट पार्ट है वो इसी साल दशहरे के मौके पर रिलीज हो सकता है। वही सलार का पार्ट टू शायद दो हज़ार तेईस के एंड में या दो हज़ार चौबीस की शुरुआत में हम सबको देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों अगर सलार फिल्म दो पार्ट्स में आई तो ये कहना गलत नहीं होगा कि फिल्म का पहला पार्ट तो रिकॉर्ड तोड़ कमाई करेगा, लेकिन सलार का जो सेकंड पार्ट है वो बॉक्स ऑफिस के सभी रिकॉर्ड तोड़ देने वाला है। वही दोस्तों अब अगर बात करें सुपरस्टार Ajay devgan के upcoming web series Rudra the edge of darkness के बारे में तो दोस्तों आपको बता दें कि हॉट स्टार पर रिलीज होने वाली ajay devgan की वेब सीरीज रुद्रा का ऑफिशियल ट्रेलर फाइनली आज रिलीज हो चुका है और रुद्रा का ट्रेलर पूरी तरह से कमाल का है। ट्रेलर के अंदर जो सिनेमेटोग्राफी दिखाई है काफ़ी डार्क है, साथ ही साथ इस ट्रेलर में ajay devgan का एक्शन भी कमाल का है और ajay devgan के जो डायलॉग्स है वो भी काफ़ी इंप्रेसिव है। हालांकि ट्रेलर में राशि खन्ना का काम भी बढ़िया लग रहा है। इसके अलावा ईशा देओल के एक दो सीन है और उनमें भी वो काफ़ी इंप्रेसिव लग रही है। तो दोस्तों यहाँ पे ajay devgan की जो पहली वेब सीरीज है रुद्रा, उसका ट्रेलर देखकर तो लगता है कि ये वेब सीरीज ओटीटी पे एक बहुत बड़ी ब्लॉकबस्टर बन सकती है और इस वेब सीरीज से Ajay devgan जिस तरह बॉलीवुड के एक बड़े सुपरस्टार है, उसी तरह ओटीटी पर भी वो अपना एक बड़ा नाम बनाने को तैयार है। बाकी दोस्तों, अगर आपने रुद्रा का ट्रेलर देखा तो ये ट्रेलर आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं और आपके अपने इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।